Hello friends, welcome to Geeta's kitchen. तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स जो मैं मिक्सचर बनाने वाली हूँ, इस मिक्सचर से आप एक दो, एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन रेसिपी बना के आप खा सकते हैं। इनफैक्ट चार रेसिपी आप बना के खा सकते हैं। वो कैसे बनानी है आज मैं आपको ये दिखा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं ये मिक्सचर बना रही हूँ। यहाँ पे आप इस मिक्सचर को सैंडविच में, आप सैलेड में, आप चाहो तो इसकी सब्ज़ी भी बना के खा सकते हो और आप चाहो तो इसको सैंडविच में बना के खा सकते हो। इनफैक्ट आप चीले में भी ये मतलब मिक्सचर डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। बिल्कुल फ्री चैनल, कोई चार्ज नहीं, चैनल को ग्रो करने हेल्प करें चैनल को फ्री सब्सक्राइब करके। तो मैंने यहाँ पे कैबेज ली हुई है और मतलब बारीक बारीक चॉप कर लिया, आप कद्दूकस कर सकते हैं। अब मैंने कुछ बीन ली हुई हैं यहाँ पे, हरी बीन और एक हरी मिर्ची, और मैंने यहाँ पे हरा धनिया यूज़ किया है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कुछ गाजर यूज़ की है, स्वीट कॉर्न यूज़ किए हैं। तो आप अपनी पसंद से जो भी वेजिटेबल आप खाना पसंद करते हैं वो यूज़ कर लीजिए, जो नहीं खाना पसंद करते वो इसके ऊपर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा यहाँ पनीर लिया हुआ है, ये पनीर आपको बहुत ही हेल्पफुल करेगा वेट लॉस करने में। और ये यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चॉप किया हुआ ऑनियन लिया हुआ है, ठीक है जी। अब इस मिक्सचर को हमने इस तरीके से मिक्स कर लेना है। इसमें अभी मैंने जो आ, मतलब इसमें नमक वगैरह आपने नहीं डालना है। यदि आप नमक डाल के रखेंगे तो ये मसाला मॉइस्चर छोड़ेगा और मॉइस्चर जब छोड़ेगा तो ये आपके सारे स्नैक्स ख़राब हो जाएंगे। तो जब भी आप कोई भी स्नैक्स बनाएं या फिर आप जो मैंने अभी बताए हैं सब्जी या पराठा जो भी, तो वो जब आप बनाएं जब ही नमक डालें, ठीक है जी। अब इसमें मैं कुटी हुई काली मिर्च और ऑर्गेनो हर्ब्स यूज़ कर रही हूँ। चिली फ्लेक्स मेरे पास ख़त्म हो गए तो मैं ये थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च यूज़ कर रही हूँ, आप चिली फ्लेक्स यूज़ करिएगा, ठीक है। या फिर चिली फ्लेक्स नहीं है आपके पास तो मेरी तरह भी आप कश्मीरी मिर्च यूज़ कर लीजिए, या जो तीखी वाली है वो यूज़ कर लीजिए। भाई तीखा कितना खाना है वो आप अपने हिसाब से खा सकते हैं, ठीक है जी। तो मैंने ये अब आप आप चाहो तो हरी मिर्च यूज़ करते हो, कुटी हुई काली मिर्च यूज़ करते हो। तो मैं अब स्टफिंग इस प्लेट में सब निकाल लेती हूँ। अच्छा, ये जो मैंने बनाया हुआ है ये मिक्सचर, आप चाहो तो ये वेट लॉस सैलेड आपका एक तरीके से रेडी हो चुका है, तो आप वेट लॉस सैलेड इसको बना के खा सकते हैं इस तरीके से, ठीक है जी। तो इसमें जो स्वीट कॉर्न है वो मैंने कच्चे यूज़ किए हुए हैं। आप चाहो तो इस, जब भी आप सैलेड की तरह इसको दिखाओ तो आप इसको जो स्वीट कॉर्न है वो थोड़ा सा बॉईल कर लीजिएगा। तो बॉईल किए हुए स्वीट कॉर्न बहुत अच्छे लगेंगे आपको ये खाने में, और ये कच्चे मत यूज़ करिएगा यदि आप इसको सैलेड की तरह खा रहे हैं तो, ठीक है जी। अब इसमें आप चाहो तो ये स्टफिंग आप सैंडविच बना के खा सकते हो। सैंडविच किस तरीके से, इसी स्टफिंग से मैंने एक सैंडविच बनाया है। सैंडविच का वीडियो आप शॉर्ट में देखिएगा मिल जाएगा, फिर एक फुल वीडियो जाएगा वो मिल जाएगा। ये भी शॉर्ट में जाएंगे वीडियो, फिर फुल वीडियो जाएगा, ठीक है। तो वो सारे चेक करिएगा। शॉर्ट वीडियो में बहुत अच्छे अच्छे यूज़फुल टिप्स होते हैं आप सभी के लिए, तो वो आप फॉलो करेंगे तो आपकी हर रेसिपी बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनेगी।
अब इसमें आप चाहो तो सैंडविच इसका बना के खा सकते हो, आप चाहो तो इसका पराठा बना के खा सकते हो, आप चाहो तो वेट लॉस कर रहे हो तो सैलेड बना के खा सकते हो। आप वेट लॉस इसको इस मिक्सचर से आप वेट लॉस सैंडविच भी बना के खा सकते हो, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हो ये मिक्सचर से आप आ, मतलब सैंडविच बना के या नाश्ता बना के या पराठा बना के कुछ भी दे सकते हो। अब आप चाहो तो इसकी सब्ज़ी भी बना सकते हो। जैसे आपने पनीर लिया और छोटे छोटे क्यूब में कट कर लिया पनीर, हल्का सा ऑयल डाला आपने फ्राई पैन में, हल्का सा ऑयल डालने के बाद ये सारी वेजिटेबल आप डाल दीजिए। पनीर यदि आप कच्चा खाना पसंद करते हैं तो कच्चा आप इसके बाद डाल दीजिए। यदि आप थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करना चाहते हैं तो ऑयल डालें, उस समय फिर पनीर के पीसेस डालें। पनीर के पीसेस थोड़े मोटे मोटे रखिएगा, ठीक है जी। पनीर के पीसेस को आप थोड़ा सा फ्राई कर, सौते कर लीजिएगा, उसके बाद ये मिक्सचर डाल दीजिएगा। अच्छा, जब आप ये सब्जी बनाएं तो नमक लास्ट में डालना है, ठीक है जी, मैं फिर बोल रही हूँ। अब आपने कोई भी सैंडविच या स्नैक्स या पराठा कुछ भी बनाना है इसका, तो आप शाम को ये मिक्सचर इस तरीके के बाउल में बना के रख दीजिए फ्रिज में ढक्कन लगा के, ठीक है। अब आप इसमें आपने एक चीज़ का मोस्ट इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है कि आपने जब भी ये कोई भी रेसिपी बनाए उसी वक्त आपने नमक यूज़ करना है, ठीक है। नमक को पहले मत यूज़ करके इसमें रखिएगा। यदि आपने नमक पहले यूज़ करके रखा है इसमें मिक्सचर में, तो आपके ये मिक्सचर पूरा ख़राब हो जाएगा, ठीक है जी। पूरा मिक्सचर ये आपको ख़राब हो जाएगा क्योंकि ये मिक्सचर सारा पानी छोड़ देगा, ये वेजिटेबल जो भी है इसमें पानी छोड़ देंगी तो पूरा मिक्सचर ख़राब हो जाएगा, ठीक है जी। यदि आप हरा मतलब जो लहसुन है वो बारीक बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं, आप हरा प्याज चॉप करके डाल सकते हैं। इसमें कोई भी रेसिपी आप सैंडविच या पराठा सब्जी कुछ भी बना रहे हैं तो उसके लिए आप ये हरा प्याज भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है जी। आप एक ये मिक्सचर से बहुत सारी वेजिटेबल आप बना के खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बिल्कुल फ्री चैनल है हमारा, कोई चार्ज नहीं। चैनल को ग्रो करने में हेल्प करें, चैनल को फ्री सब्सक्राइब करके। प्लीज़ मेरे चैनल को ग्रो करने में हेल्प करें, चैनल को फ्री सब्सक्राइब करके। मेरी प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें, सब बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज़ मिलेंगे आपको देखने के लिए, सीखने के लिए। अच्छा, ये मैंने आपको चार पांच टिप्स दिए हैं। आप एक तो इसका सैंडविच बना के खा सकते हैं, आप वेट लॉस सैंडविच बना के खा सकते हैं। दूसरा, आप यहाँ पे बच्चों के टिफ़िन में ये सैंडविच बना के दे सकते हैं। आप इसमें जब बच्चों के लिए बना रहे हैं, यदि बच्चे आपके चीज़ खाना पसंद करते हैं तो उस सैंडविच में आप चीज़ ऐड कर सकते हो, ठीक है जी। चीज़ भी इसमें पहले से आपने नहीं डालना, ना नमक डालना, ना चीज़ पहले से आपने डाल के रखना है, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद आप नॉर्मली अगर खा रहे हैं सैंडविच तो वो भी बना के खा सकते हैं। उसके बाद आप चाहो तो इसका पराठा भी, ये पराठे के लिए भी स्टफिंग बहुत अच्छी है, आप चाहो तो इसका पराठा भी बना के खा सकते हो। आप वेट लॉस पराठा बना रहे हैं तो मल्टीग्रेन आटा यूज़ करिए, और नॉर्मल पराठा बना के खा रहे हैं तो जो नॉर्मल है आपका पराठा वो आप बना के खा सकते हो। आप इस इसको सैलेड में यूज़ कर सकते हो, वेट लॉस सैलेड में यूज़ कर सकते हो, खा सकते हो, ये फुल मील हो जाएगा सैलेड के लिए। तो जो स्वीट कॉर्न है, इनको आपने क्या करना है, बॉईल करके डालना है, ठीक है। सिर्फ ओनली स्वीट कॉर्न को आपने बॉईल डालना है, बाकी ऐसा ही रहेगा ये मिक्सचर, ये वेट लॉस सैलेड भी हो जाएगा आपका, ठीक है जी। अब आप चाहो तो इसका सब्जी भी बना के खा सकते हो, सब्जी का भी मैंने बताया आप इससे आप पनीर मोटे मोटे पीसेस करिए और उसके बाद ऑयल में थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए पनीर को और उसके बाद ये डाल दीजिए, तो आपका ये एक मतलब वेट लॉस रेसिपी भी हो जाएगी खाने के लिए फुल मील, ठीक है जी। अब आप चाहो तो इस मिक्सचर से आप मंचूरियन भी बना के खा सकते हो, क्योंकि मंचूरियन के लिए भी यही मिक्सचर जाएगा। तो आपने क्या करना है, अगेन बोल रही हूँ, नमक नहीं डालना है इसमें। आपने जो मंचूरियन बनाना है, वेट लॉस मंचूरियन बनाना है, तो उसके लिए आप आटे का यूज़ करें। और आपने नॉर्मल जो मंचूरियन, जैसे कि हमेशा मैं हर रेसिपी में अपना बताती हूँ कि नॉर्मल बनाना है, तब आप जब आप इसको आप सुबह निकाल लीजिए, इस तरीके के बॉल में आपने रखा, बॉल निकाल के रख दीजिए, उसमें आप जब बनाएं तभी आपने नमक डालना है। अब इस इस तरीके की जो मैंने बारीक चॉप की है वेजिटेबल, इसमें आप आपने नमक डाल के उसका पानी निचोड़ना, ये सब कुछ नहीं करना है, ठीक है जी। आपने इसी तरीके से डालना है, थोड़ा सा नमक डालना है इसमें, और आप अपना मैदा, कॉर्नफ्लोर जो भी डालना खाना पसंद करते हैं वो डालिए इसमें, ठीक है। मैदा डालिए थोड़ी, थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डालिए, इसका मिक्सचर बना लीजिए, पकौड़ों की तरह तल लीजिए, इसकी एक ग्रेवी बनाइए बढ़िया से, मंचूरियन आपका रेडी हो जाएगा। अब ड्राई या ग्रेवी वाली आप जैसी खाना पसंद करें, ठीक है जी। आप चाहो तो इसको जो आटे के पकौड़े होते हैं उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो आटे के पकौड़े बनते हैं उसमें ये सारा आप आटे के पकौड़े भी बना के खा सकते हो, ठीक है। ये आटा थोड़ा सा घोल बनाइए, पतला नहीं रहना चाहिए इसका घोल, जैसे पकौड़ों की तरह घोल बनाते हैं वैसे ही आटे का, बेसन का पकौड़ों की तरह घोल बनाते हैं ना, उसी तरह आटे का घोल बनाना, फिर ये सारा मिक्सचर डाल देना आपने। तो आप चाहो तो इसके पकौड़े भी बना के खा सकते हो, इसमें आप स्पाइसी अपना कितना डालना है वो आप डाल के खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, एक मिक्सचर में मैंने इतनी सारी आपको रेसिपी बता दी है, तो यदि आप प्लीज़ अगर आपको ये रेसिपी यूज़फुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को फ्री सब्सक्राइब ज़रूर करें, चैनल को ग्रो करने में हेल्प करें, चैनल को फ्री सब्सक्राइब करके मेरी प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, उसमें बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस मिलेंगे आपको देखने के लिए और सीखने के लिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। <clears throat> I hope मेरे इस चैनल को आप ग्रो करने में हेल्प करेंगे और चैनल को फ्री सब्सक्राइब करके। जिन लोगों ने मेरे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है उन सबको तहे दिल से बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारी इतनी हेल्प की और हमें इतना आगे बढ़ाया। और भी आपके सपोर्ट की ज़रूरत है तो प्लीज़ मेरे चैनल को फ्री सब्सक्राइब करें। जो लोगों ने नहीं मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है और जो लोग पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मेरे चैनल को ग्रो करने में हेल्प करें, मेरे चैनल को फ्री सब्सक्राइब करके बेल बटन आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करें और ऑल बेल बटन पे क्लिक कर लें ताकि मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप हमारा वीडियो देख पाएँ। तो प्लीज़ अगेन वीडियो को सब्सक्राइब मतलब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you. और ये जो मैंने एक ये बनाया है, इसके मैं कई स्नैक्स अभी बनाऊंगी और उसमें मैं ये मिक्सचर यूज़ करूँगी। तो आप चाहते हो कि आपको और भी नई नई रेसिपीज़ मिले देखने के लिए, सीखने के लिए, तो आप इस तरीके का मिक्सचर बना के रख लीजिए। अगेन बोल रही हूँ, नमक नहीं यूज़ करना है अपने पहले, ठीक है। जिस समय जो रेसिपी बनाए तब उसमें वो नमक आप ऐड करें, ठीक है जी। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you. पहले शॉर्ट वीडियो जाएगा, फिर फुल वीडियो, तो सारे वीडियो शॉर्ट वीडियो चेक करिएगा, बहुत यूज़फुल टिप्स होते हैं उसमें आपको मतलब सीखने के लिए, और आपकी जो आप नॉर्मल रेसिपी बनाते हैं उसमें यूज़ करें वो आप यूज़फुल टिप्स। Thank you.